क्या सच में इलेक्ट्रिक व्हीकल आएंगे? क्या सच में हम इलेक्ट्रिक व्हीकल से वेल्थ क्रिएट कर पाएंगे? और हमें कौन से टाइप के इलेक्ट्रिक व्हीकल में इन्वेस्ट करना चाहिए? Two wheeler, three wheeler, four wheeler, buses? सबसे पहली चीज, ईवी आएंगी ही क्यों? क्या ऐसा रीजन है कि ये पक्का आनी ही चाहिए क्योंकि ये लग्जरियस लगती है? आंसर है नहीं। हमें इसके लिए सबसे पहले समझना पड़ेगा वर्ल्ड की प्रायोरिटी। वर्ल्ड लेवल पे one of the major priority जो है वो है क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ये सारी चीज। अब उसको कंट्रोल करने के लिए CO2 अगर हम कम करना चाहते हैं तो एक व्यू जो हमें ऐसा लगता है कि यार अगर हम इलेक्ट्रिक की तरफ मूव हो जाएंगे ना, कोल, ऑयल ये सबसे दूर हो जाएंगे, तो हम थोड़ा बहुत कंट्रोल कर पाएंगे। सो वर्ल्ड की प्रायोरिटी तो काफी क्लियर हो गई कि one of the priority climate change है और उसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल भले थोड़ा ही कंट्रीब्यूट करे, भले थोड़ा ही, बट करेगा जरूर, ऐसा हमारा मानना है। अभी तक इसकी गारंटी है या नहीं है पता नहीं, बट ऐसा हमारा मानना है। नंबर 1। नंबर 2, जो हमारी पूरी तरीके से एनर्जी डिपेंडेंसी ऑयल पे है, कोल पे है, उसे हम कम करना चाहते हैं, सोलार पे डिपेंडेंट करना चाहते हैं। और जिस हिसाब से सोलार एनर्जी में इनोवेशन हो रहा है, जिस हिसाब से लगातार सोलार एनर्जी की कॉस्ट डाउन हो रही है, उस फैक्टर में अगर हम देखें तो इलेक्ट्रिक जो है वो काफ़ी चीप होता जाएगा फ्यूचर में, ऐसा डेटा कहता है। सो अगर यहाँ पे आप स्क्रीन पे देखेंगे तो price of electricity from new power plant, यहाँ पे ज़रा देखते हैं, $400 से ये 2009 में $400 का हुआ करता था, उतनी ही एनर्जी अब हम प्रोड्यूस कर रहे हैं $40 में, यानी कि 90% ऑलमोस्ट रिडक्शन हो चुका है कॉस्ट में। बाकी सब में भी रिडक्शन या इंक्रीमेंट हुआ है, बट सबसे ज़्यादा रिडक्शन जो हुआ है वो सोलार इलेक्ट्रिसिटी में हुआ है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ओवर the time इसमें हम और रिडक्शन कर सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी को चीपर बना सकते हैं। तो हमारी जो डिपेंडेंसी है कोल, ऑयल और इन सब चीज़ों से, इसको हम रिड्यूस करना चाहते हैं और सोलार पे, सस्टेनेबल एनर्जी, क्लीन एनर्जी पे डिपेंडेंसी अपनी बढ़ाना चाहते हैं। तो चलो, वर्ल्ड की प्रायोरिटी तो क्लियर हो गई, बट क्या इंडिया की भी प्रायोरिटी यही है? इसको भी जरा देख लेते हैं। सो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इंडिया का कार्बन एमिशन लगातार ऊपर जा रहा है, बाकी कंट्रीज का भी जा रहा है, ठीक है। बाकी कंट्रीज बोल रहे हैं कि हम कंट्रोल कर रहे हैं, देखो हमारा कम हो रहा है, कम हो रहा है। चाइना का ऊपर जा रहा है, बट वो अभी हमारा टॉपिक नहीं है। मेन है इंडिया का जरूर ऊपर जा रहा है। तो इंडिया का व्यू क्या है कि बाय 2070 हम नेट जीरो कार्बन एमिशन होना चाहते हैं। नेट नेट जीरो, यानी कि जितना हम प्रोड्यूस करेंगे उसको हम कंपनसेट कर देंगे कहीं से, तो नेट नेट जीरो हो जाएगा। अब इसके लिए क्या कुछ कदम उठाने पड़ेंगे, आज ही उठाने पड़ेंगे, तब जाकर के 2070 तक हम नेट नेट कार्बन एमिशन zero होंगे। उसके लिए हमें क्लीन एनर्जी पे काम करना पड़ेगा, है ना। उसके लिए हमें ग्रीन एनर्जी पे काम करना पड़ेगा, उसके लिए हमें सस्टेनेबिलिटी पे काम करना पड़ेगा, इनोवेशन पे काम करना पड़ेगा। तो उसमें से एक पार्ट जो है वो है इलेक्ट्रिक व्हीकल। तो गवर्नमेंट जो है कंसिस्टेंटली इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर के पुश कर रही है। अब कैसे पुश करे, सिर्फ बोल बोल के कि भैया हम करेंगे हम करेंगे ना। अगर आप टैक्स का स्ट्रक्चर देखोगे तो आपको सीधा सीधा मालूम पड़ जाएगा कि अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल लेते हो तो आपको टैक्स में एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल रहा है। नंबर 2, पॉलिसीज भी फेवरेबल बनाई जा रही हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर के। सो अगर आप देखोगे तो Delhi government approves induction of 1500 low floor electric buses its public transportation fleet. आप देख रहे हो तो दिल्ली गवर्नमेंट एक तरफ पुश कर रही है, एक तरफ महाराष्ट्र गवर्नमेंट पुश कर रही है पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन पे, कम से कम जो नई बसेस आए वो इलेक्ट्रिक आए, और उसके लिए वो इंफ्रास्ट्रक्चर भी कंसिस्टेंटली पुश कर रहे हैं। सो वर्ल्ड लेवल पे भी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है, इंडिया के भी नेट कार्बन एमिशन का जो टारगेट है उसमें ये थोड़ा बहुत ही भले बट कंट्रीब्यूट जरूर करेगा, और गवर्नमेंट अलग अलग एंगल से इसको पुश कर रही है, चाहे वो टैक्स हो, चाहे वो पॉलिसीज हो, और चाहे लॉन्च करना हो। ठीक है, ओके, गवर्नमेंट का पुश हो गया। अब थर्ड एलिमेंट यानी कि बड़े प्लेयर्स जिनके पास बहुत पैसा है, क्या वो इस स्पेस में पैसा बनने की अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं? क्या वो इसमें हैवीली इन्वेस्ट कर भी रहे हैं कि बस वो देख रहे हैं कि हाँ गवर्नमेंट बोल रही है ना तो ठीक है, गवर्नमेंट तो बहुत कुछ बोलती रहती है। Tata Motor to invest 2 billion in EV after fund raise from TPG। ये एक ग्रुप है, आप समझ लो प्राइवेट इक्विटी फर्म है, जिसने टाटा ग्रुप में इन्वेस्ट किया हुआ है स्पेसिफिकली electric vehicle के लिए, स्पेसिफिकली इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए कि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल पे काम कर रहे हो तो आपको हम इतना फंड प्रोवाइड करेंगे, उसके बदले 10 से 15% की equity they are looking. Okay, but ये तो एक इन्वेस्टमेंट हो गई, वो भी फोर व्हीलर में। What about other? Check this, global investor Abdul Latif Jameel invest 1700 crore, यानी कि 1700 करोड़ रुपया इन ग्रीव्स इलेक्ट्रिक मोबिलिटी। और ये किस में है? ये ज्यादातर 2 व्हीलर प्लस 3 व्हीलर में है, तो ये दोनों सेगमेंट में है, तो इसमें भी इन्वेस्टमेंट आया। ओके, बड़ा पैसा यहाँ पे इन्फ्यूज हो रहा है। TVS looks to raise 5000 crore in EV push, यानी कि टीवीएस भी 5000 करोड़ तक ऑलमोस्ट रेज करने वाला है। See this, Hero MotoCorp, you can see Hero MotoCorp approved investment in Ather Energy. कितना इन्वेस्ट करने वाले हैं? 420 करोड़ ईथर एनर्जी में। ये एक स्टार्टअप है, बैंगलोर में है, है ना, और जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल, वो भी टू व्हीलर पे काम कर रहा है। ओके ग्रेट, यहाँ पे भी एक इन्वेस्टमेंट हो गया। What about other non listed player? क्या इसमें स्टार्टअप्स भी आ रहे हैं? क्या इसमें अदर कंपनी? अगर ये इतना ही लुक्रेटिव स्पेस है और आगे इतना बड़ा बनने वाला है तो इसमें और भी लोग एंट्री होनी चाहिए, करेक्ट। सो अगर आप देखोगे ओला इलेक्ट्रिक, Okinawa, Ampere, Ather Energy, Hero Electric, Bajaj, Revolt, Pure Energy, Jitendra EV, TVS, बहुत सारे नॉन लिस्टेड प्लेयर्स भी हैं इसमें। क्लियरली यहाँ पे एंट्री अलग अलग प्लेयर्स की हो रही है। ओके, सो यहाँ तक तो क्लियर हो गया कि यार बड़े प्लेयर भी एंट्री कर रहे हैं और भी लोग हैं जो इसमें पैसा लगा रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं और ऐसी गाड़ियों को उतार रहे हैं। What about the growth, what about the demand? लोग इसको ले भी रहे हैं क्या? कहीं कोई साइन दिख रहा है क्या इंक्रीमेंट का? So I will show you the data. So अगर आप देखोगे ईवी सेल्स रजिस्ट्रेशन 2021-22, यहां से देखिए फाइनेंशियल ईयर 2012 से आपको दिख रहा है डेटा में इंक्रीमेंट, सडन जंप है यहाँ पे दिख रहा है आपको, यहाँ पे सेल्स में एनुअली जंप हो गया। और उसमें भी टू व्हीलर सेगमेंट में सबसे 53% टू व्हीलर सेगमेंट, यानी कि अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में इन्वेस्ट करने के लिए देख रहे हो तो टू व्हीलर आपके पास प्राइमरी फोकस होना चाहिए, क्योंकि वही सबसे तेज, सबसे फास्ट अडॉप्शन की तरफ एटलीस्ट डेटा में दिख रहा है। दूसरा, थ्री व्हीलर्स में 41%, four wheeler 4% and then goods and vehicle में 0.25%। तो ये सीक्वेंस होना चाहिए आपके इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटेजी का कि यार सबसे पहले टू व्हीलर में तो ट्राई करते हैं, टू व्हीलर में तो रहते हैं, है ना। तो अभी तक हमने क्या देखा, let me summarise. सबसे पहली बात कि वर्ल्ड लेवल पे इसकी नीड है, है ना। Then India की भी नीड है इसकी, करेक्ट, यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल में हम बात कर रहे हैं। और इंडिया लेवल पे हमें दिखा कि गवर्नमेंट का पुश है, ओके ग्रेट। उसके बाद हमने देखा कि what about big players, ठीक है, बिग प्लेयर्स भी यहां पे आ रहे हैं। Then we saw demand, है ना, कि क्या इसकी डिमांड है? यस, डिमांड है। नाउ क्या इस स्पेस बहुत बड़ा है? आंसर है यस, आंसर है यस। ऑलरेडी इतने सारे प्लेयर्स सब ऑलमोस्ट प्रॉफिट दर्ज करते हैं ऑटोमोबाइल स्पेस में। इंडिया का मार्केट बहुत बड़ा है, कोई छोटा मोटा मार्केट है नहीं, तो स्पेस को लेकर के तो कोई डाउट नहीं है। ऑलरेडी इतनी सारी गाड़ियां आप रोड पे देख रहे हो, सिर्फ माइग्रेशन करना है। याद रखो, माइग्रेशन करना है, यानी पिछले 100 सालों में गाड़ियों ने जितना ग्रोथ किया है, हमने रोड बनाए, हमने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए, हमने पेट्रोल पंप बनाए, हमने ट्रैफिक रूल्स बनाए, हमने ड्राइवर्स को लाइसेंस दिया, उनको ट्रेन किया, सब कुछ रेडी है। सिर्फ वही गाड़ियां उठा करके हमें उसमें से काफी तेजी से सिर्फ माइग्रेशन करना है, माइग्रेशन करना है। याद रखो, हमें कोई ऐसा नया बिजनेस मॉडल नहीं ढूंढ रहे हैं हम, बिजनेस मॉडल ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, सिर्फ हम माइग्रेट कर रहे हैं इस तरह की गाड़ियों को इसमें। अगर आने वाले 10 सालों में हमने सिर्फ और सिर्फ, मैं आपको कह रहा हूं, 15% भी माइग्रेट कर दिया, तो भी आप सोचो पिछले 100 सालों में, यानी 1920 से 2020 तक जितनी गाड़ियां बनी है, 100 साल में जितनी ग्रोथ आई है, उसका 10-20% 30% ग्रोथ तो आपको आने वाले 10 सालों में ही दबा के मिल जाएगा। और इस माइग्रेशन में अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो आपके पैसे मल्टीफोल्ड बनने के चांस हैं, गारंटी नहीं, याद रखो, चांस है। सो ये क्लियर हो गया, वर्ल्ड की नीड है, इंडिया की नीड है, गवर्नमेंट पुश कर रही है, बिग प्लेयर्स एंट्री कर रहे हैं और इसकी डिमांड भी। What about business model? किसी ने एक सक्सेसफुल बिजनेस मॉडल अभी तक हमें दिखाया है या नहीं? यस, एक सक्सेसफुल हमारे पास ऑलरेडी बिजनेस मॉडल है, यानी कि टेस्ला। टेस्ला ने ऑलरेडी वर्ल्ड को प्रूव कर दिया कि कैसे वो 15 साल के अंदर ही वर्ल्ड की लार्जेस्ट कंपनी बन गई, लार्जेस्ट। ये होता है पावर ऑफ माइग्रेशन। सोचो टेस्ला को ये नहीं ट्रेन करना है कि यार ड्राइवर कहां से लाऊंगा, रोड कहां से लाऊंगा, ये कुछ भी नहीं करना, ये ऑलरेडी सब सेट है, ट्रैफिक रूल से लेकर के सब कुछ सेट है, वो डिपार्टमेंट भी बना हुआ है, सिर्फ उनको ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लोगों को शिफ्ट करना है इलेक्ट्रिक पे। इसीलिए टेस्ला ने ये चीजें 15 साल के अंदर कर दी, जो कई सालों से कंपनियां 50-60 सालों से मेहनत करके नंबर 1 बनी थी, इन्होंने 15 साल में ही कर दिया। ये होता है पावर ऑफ माइग्रेशन। अगर आप टेक्नोलॉजी माइग्रेशन में इन्वेस्ट करते हो तो चांस होता है आप बहुत तेज पैसा बनाओ। बट यहां से क्वेश्चन आता है कि लोकेश यहां पे तो 2 व्हीलर, 3 व्हीलर, 4 व्हीलर बहुत सारे लोग हैं, किस में इन्वेस्ट करें? तो जैसा कि हमने डेटा देखा, सबसे तेज माइग्रेशन 2 व्हीलर की तरफ होगा, उसके बाद 4 व्हीलर, पैसेंजर व्हीकल्स में, एंड then other धीरे धीरे फॉलो करेंगे। तो आपका इन्वेस्टमेंट 2 व्हीलर, 4 व्हीलर में जरूर होना चाहिए। 2 व्हीलर में अगर आप देखोगे तो एक तो है हीरो मोटोकॉर्प। कैसे? क्योंकि इसने ईथर एनर्जी में इन्वेस्ट किया हुआ है। Then TVS भी मैंने आपको दिखा दिया, इसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। Then एक और छोटा प्लेयर है वर्ल्ड विजार्ड मोबिलिटी, है ना, आप इसकी तरफ भी देख सकते हो। तो आप इनमें नजर रख सकते हो और आप अपने कन्वीनियंस, अपने कॉन्फिडेंस के हिसाब से इन्वेस्ट कर सकते हो। What about 3 wheeler? तो अगर हम 3 व्हीलर की तरफ देखें तो 3 व्हीलर में जो निकल के आता है एक प्लेयर, वो है ग्रीव्स, है ना, ग्रीव्स इलेक्ट्रिक मोबिलिटी। आप इसकी तरफ देख सकते हो। यस, ये 2 व्हीलर में भी है, है ना, और ये 3 व्हीलर में भी है। एम्पियर नाम से जो ब्रांड है, एम्पियर, I think ampere ही बोलते हैं, एम्पियर नाम से ब्रांड इसी का है। ओके, अभी 4 व्हीलर में देख लेते हैं कि 4 व्हीलर में कितने प्लेयर्स हैं। तो 4 व्हीलर में अगर आप देखोगे, एक सबसे फेमस है वो है टाटा मोटर्स, है ना। ऑलरेडी ये लीडर बन चुका है इस स्पेस में। तो अगर आप 4 व्हीलर में पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट में देख रहे हो तो आप इसमें जा सकते हो। इसके अलावा किया या फिर अदर कंपनीज भी 4 व्हीलर स्पेस में उतर रही हैं, क्योंकि उनको दिख रहा है कि स्पेस में डेवलपमेंट क्लियर कट हो रहा है। Then उसके बाद आता है बसेस, कि अगर आपको लगता है यार गवर्नमेंट तो पुश कर रही है बसेस को लेकर के, तो मैं किस में जाऊं, कौन सी कंपनी है? तो नेक्स्ट है JBM Motors limited, आप इस पे नजर रख सकते हो। जो दिल्ली गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था उसमें JBM भी था, JBM की बसेस भी थी, ठीक है।
Then next Tata Motors Limited, yes मैंने मुंबई में ऑलरेडी कुछ टाटा मोटर्स की बसेस ऑलरेडी देखी हैं। Next is Olectra Green Tech, yes ये इसमें लीड करता हुआ दिखाई दे रहा है। इसकी अगर आप सेल्स भी देखोगे बसेस की तो वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही हैं, काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही हैं, तो इसको भी आप नज़र पे रख सकते हो। अब आपको इसमें क्लियरली समझ में आ गया कौन कौन सी कंपनियां हैं जो इसमें मोटा मोटी इन्वॉल्व हैं, 2 wheeler, 3 wheeler, 4 wheeler या बसेस। लेकिन what about the infrastructure, ये पावर स्टेशन कौन बना रहा है, कौन है जो सबसे तेज पावर स्टेशन बना रहा है, कौन इसको आगे लेकर के जा सकता है, कौन है इसमें मार्केट लीडर। तो अगर आप देखोगे तो क्लियर कट जो मार्केट लीडर निकल के आता है इस सेगमेंट में वो है टाटा पावर। आप अगर इनका इंफ्रास्ट्रक्चर देखोगे, आप यहाँ पे देख सकते हो टाटा पावर, ये मार्किंग जो है ये टाटा पावर की है। आप यहाँ पे देख रहे हो ऑल ओवर इंडिया में इतना ब्यूटीफुल स्ट्रक्चर टाटा पावर ने रेडी कर दिया। उसके अलावा अदर प्लेयर्स भी हैं, बट अदर प्लेयर्स का आप यहाँ पे देख सकते हो जो नाम है बहुत छोटे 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 छोटे। तो सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर अगर आप देखोगे टाटा पावर का। तो अगर आपको लगता है यार पता नहीं इलेक्ट्रिक बसेस पहले आएंगे, टू व्हीलर आएंगे, फोर व्हीलर आएंगे, कोई भी आएंगे, लेकिन पावर स्टेशन, चार्जिंग स्टेशन तो लगेगा ना, तो एटलीस्ट आप टाटा पावर में इन्वेस्टेड रह सकते। What about the batteries, इसमें बैटरीज में कौन इन्वेस्ट कर रहा है? तो अगर आप बैटरीज में देखोगे तो अमर राजा बैटरी इसमें लीड कर रहा है, उसने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। बैटरी सेगमेंट में एक और कंपनी है which is Tata chemicals, आप इसमें भी इन्वेस्टेड रह सकते हो। The development of electric vehicle sector combined with the increase in use of cell phones and बाकी सब चीजें, तो ये लिथियम आयन बैटरी पे ये टेक्नोलॉजी बिल्डअप कर रही है। तो हमने डिस्कस कर लिया कंपनीज के बारे में, है ना। उसके बाद हमने इंफ्रा के बारे में बात कर लिया which is power, कि इनको चार्जिंग स्टेशंस लगेगा। उसके बाद हमने बैटरी सेगमेंट को लेकर के बात कर लिया। लेकिन ये जो प्रोडक्ट है इसमें सॉफ्टवेयर की भी रिक्वायरमेंट है, तो इसको लेकर के कौन स्पेशलाइज्ड है सॉफ्टवेयर, तो उन कंपनियों में अगर आप देखोगे तो नंबर 1 आती है, ये नंबर 1 मतलब नंबर 2 ऐसा नहीं है, KPIT, दूसरी है अगर आप देखोगे LTTS, and third है टाटा एलेक्सी, है ना, टाटा एलेक्सी। सो अगर आप सॉफ्टवेयर की कंपनियां देख रहे हो जो यार इलेक्ट्रिक व्हीकल स्पेस में या ऑटोमोबाइल स्पेस में, याद रखो इलेक्ट्रिक व्हीकल ऐसा स्पेसिफिकली ऑटोमोबाइल स्पेस में जो पूरा ऑटोमेशन हो रहा है उसको लेकर के अगर वो काम कर रही हैं सॉफ्टवेयर पे उनके, तो ये तीन कंपनियां हैं जो काम कर रही हैं, एम्बेडेड सिस्टम पे काम कर रही हैं। अगर आप इनका डेटा देखोगे, KPIT technology, ठीक है, will help mobility towards autonomous, clean, smart and connected future. LTTS is engineering services, ठीक है। अब इनका सोल्यूशन कौन सी कंपनियों में है? Area such as transportation, hitech medical devices, तो ये सेगमेंट में भी ये लोग हैं। बिजनेस सेगमेंट में अगर आप देखोगे तो ट्रांसपोर्टेशन एक इनका मेन सेगमेंट है और जो रेवेन्यू है वो 35% ट्रांसपोर्टेशन से ही आता है, उसी एरिया के सॉफ्टवेयर्स में ये काम करते हैं। And then the third one is Elxsi, तो आप देख सकते हो Tata Elxsi is Including automotive segment में ये काम कर रहा है। Embedded product and design 88% revenue. तो अगर आप यहाँ पे देखोगे broadcast, consumer electrics, health care, telecom and transportation industries में काम कर रहा है। तो टाटा एक ऐसा ग्रुप है जिसमें आप टाटा मोटर्स है ना, उसके बाद टाटा एलेक्सी, करेक्ट, उसके बाद टाटा केमिकल है ना, एंड then Tata power. आप इनके कॉम्बिनेशन में भी इन्वेस्टेड रह सकते हो आपके हिसाब से। तो मैंने आपको एक्चुअल प्रोडक्ट मेकर से लेकर के, इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर के, बैटरी टेक्नोलॉजी से लेकर के सॉफ्टवेयर तक पूरी चेन को कनेक्ट करके बताया कि आप किस तरीके से इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि यार ना इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर के मैं बहुत ज़्यादा पता नहीं ये कैसे काम करेगा, तो एटलीस्ट आप इन सॉफ्टवेयर कंपनियों में ज़रूर इन्वेस्टेड रह सकते हो, ताकि ये सॉफ्टवेयर में तो देखो आगे कुछ ना कुछ करेंगे ही, है ना। प्लस अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल वाला सेगमेंट या ऑटोमोबाइल वाला सेगमेंट और तेज़ी से बढ़ता है तो ये कंपनियां भी आगे रफ्तार पकड़ सकती हैं। बट ऐसा नहीं है कि आपने आज इन्वेस्ट किया और कल आपका पैसा 10 गुना हो जाएगा ना। अगर आप ऐसे सोचोगे तो आपका पैसा नहीं बनेगा। मान के चलो जब आप इसको इन्वेस्ट करोगे, क्योंकि ये न्यू है, अभी तक कोई बहुत बड़ा प्रूवन नहीं है, स्ट्रेस टेस्ट इसका हुआ नहीं है, टाइम टेस्ट इसका हुआ नहीं है, हाँ सक्सेसफुल जरूर हो रहा है ये। तो अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हो तो मान के चलो 50% करेक्शन तो आ ही जाएगा। उसके बावजूद भी अगर आपका बिलीफ है कि यार ये सेक्टर जो है ना बड़ा बनेगा और इसमें मुझे इन्वेस्टेड रहना है ज़रूर, तो आपको ज़रूर इसमें इस सेक्टर को देखना चाहिए और पॉजिटिवली कंसिडर करना चाहिए। I hope मेरी ये रिसर्च आपको काम की लगी होगी। अगर आपको ज़रा भी काम की लगी होगी तो ज़रूर लाइक करें, that will give me motivation to research more. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.